स्वागत है आपका अभी क्लासेस डाउट्स में और आपका प्रश्न है कि बुद्ध के जीवन एवं उपदेशों का वर्णन कीजिए। ये पूरा का जब जवाब जवाब है वह छह नंबर के लिए लिखे हैं, हालांकि ये पूरा जो है 250 शब्द से प्लस है। तो अगर आपके बोर्ड परीक्षा में ये बोला है कि 250 शब्द में इस सवाल का जवाब दीजिए तो आप इसे लिख लीजिए, आपको जितने भी नंबर लिखने बोले हैं आपको मिल जाएगा। ओके, हालांकि मेरा टारगेट है कि ये छह नंबर आपको पक्का दिलाएगा क्योंकि इसमें वे सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट और शब्द लिख दिए हैं। आइए इस सवाल का जवाब पढ़ते हैं। महात्मा बुद्ध छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध राज्य में जन्म लिए तथा अपने कर्मों से परिवर्तित परिवर्तन काल के रूप व्याख्यात कर दिए। अब हमें लिखना है जीवनी। महात्मा बुद्ध के जीवन का वर्णन निम्न रूप में कर सकते हैं। पूरा डिटेल में लिखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे कि महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में नेपाल की तराई में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ। इनका बचपन का नाम जो है सिद्धार्थ सिद्धार्थ था और इनके पिता का नाम राजा शुद्धोधन और माता का नाम त्रिशला तथा इनकी पत्नी का नाम यशोधरा। इनका जो विवाह है सोलह वर्ष की आयु में हुआ और इनके पुत्र का नाम क्या था? राहुल था। एक बार अट्ठाईस वर्ष की उम्र में अपने चन्ना के साथ नगर भ्रमण के लिए निकले और उन्होंने नगर भ्रमण के दौरान एक रोगी व्यक्ति को देखा था, नंबर एक, एक वृद्ध व्यक्ति को देखा था, नंबर दो, एक एक यहाँ पर वृद्ध व्यक्ति को देखा था, यहाँ पर मृत लिखा हुआ है, ठीक है, मृत और एक ठो वृद्ध व्यक्ति, तीसरा और एक हंसते हुए सन्यासी को देखा था, ये चौथा। और चौथे से उनको पता चला कि सन्यासी जो है सबसे ज्यादा सुखी है, तो क्या कारण है, आइए हम इसे खोजते हैं। इसलिए उन्होंने दुख का पता लगाने तथा शक्ति की खोज के लिए घर को छोड़ दिया, गृह त्याग कर दिए और बौद्ध धर्म में इसे महाभिनिष्क्रमण की संज्ञा दी गई। छह वर्ष की कठोर तपस्या करने के पश्चात बौद्ध गया में पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के तट पर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। महात्मा बुद्ध ने अपने प्रथम उपदेश उत्तर प्रदेश सारनाथ में अपने पांच साथियों को दिए। यहाँ पर इनका जीवनी क्या होता है, खत्म हो जाता है। अब हमको इनके उपदेश के बारे में लिखना है क्योंकि इसमें दो सवाल पूछा गया, पहला जीवनी और दूसरा पूछा गया उपदेश। तो महात्मा बुद्ध के उपदेश लिखेंगे। महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेशों के माध्यम से अष्टांगिक मार्ग तथा दस शील आचरण पर जोर दिया है। तो अष्टांगिक मार्ग यहाँ पर लिखेंगे कि महात्मा बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग का वर्णन हम निम्न रूप में कर सकते हैं। सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। फिर लिखेंगे महात्मा बुद्ध के दस शील आचरण निम्न प्रकार से है। सत्य, अहिंसा, चोरी ना करना, धन संग्रह ना करना, ब्रह्मचर्य का पालन, नृत्य और गायन का त्याग करना है, सुगंधित पदार्थों का त्याग करना है, असमय भोजन नहीं करना है, कोमल सस्य का त्याग करना है और कामनी और कंचना का भी त्याग करना है।
अब देखिए, पहला तो जीवनी लिख दिए और दूसरा क्या लिख दिए, उपदेश। ये दोनों चीज लिखने के बाद आपको लास्ट में लिखना है कि अतः हम कह सकते हैं कि महात्मा बुद्ध ने अपने अथक प्रयासों से छठी शताब्दी ईसा पूर्व के काल को एक स्वच्छ समाज के रूप में विकसित किए। उन्होंने सामाजिक बुराइयों जैसे बलि, मूर्ति पूजा, जाति तथा जाति प्रथा इत्यादि का विखंडन करते हुए लोगों में सत्य, अहिंसा और प्रेम का संचार किया। महात्मा बुद्ध को निर्वाण की प्राप्ति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व उत्तर प्रदेश के विदिशा नामक स्थान पर हुआ। तो ये था आपके सवाल का जवाब। और ऐसे और सवालों के लिए जवाब के लिए चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। पूरा वीडियो अगर आप देखें तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।